गुरु वशिष्ठ श्री राम जी को योग वशिष्ठ में कह रहे हैं, उपदेश देते हुए कह रहे हैं कि श्री राम, मेरे उपदेशों का पालन करने वाले, यानी कि जब श्रवण किया तो उसका मनन भी करना पड़ेगा, तो इन उपदेशों का आचरण करने वाले बहुत ही कम लोग हैं और आगे भी बहुत कम लोग होंगे। मेरे उपदेश का तात्पर्य है कि जैसे जो उपदेश आत्मज्ञान पर आधारित हैं, जो उपदेश जन्म और मृत्यु के चक्र को तोड़ने के लिए हैं, जो उपदेश दुखों का अंत करके परम शांति को दिलाने वाले हैं, परमानंद को दिलाने वाले हैं, वो गुरु वशिष्ठ के उपदेश हैं। लेकिन कहते हैं कि जो जिनकी प्रतिशतता बहुत अधिक है वो कौन से लोग हैं? जिन लोगों का मन उस कछुए के समान है जो कि अहंकारिक कामनाओं या वासनाओं के कीचड़ में डूबे रहते हैं। साथ में अहंकारी कामनाओं की एक उनकी खाल भी लगी रहती है कछुए के बाहर। तो ऐसे लोगों का जो मन है उस कछुए के समान है। खाल होती ना वो कछुए की, तो कछुआ क्या करता है कि उस खाल के भीतर में बंद हो जाता है। इसे कहते हैं कामनाओं की खाल, वासनाओं की खाल। अनेक जन्मों से जो अहंकारी कामनाएँ हैं, जब वो कीचड़ में जब डूब जाता है, ये इस प्रकार का जो अहंकारिक रूपी कछु, मन रूपी कछुआ है, तो वो फिर अगर सूरज प्रकाशित भी हो रहा है तो कहेगा कि सूरज का प्रकाश नहीं है, यानी ज्ञान तो कहीं है ही नहीं, आत्मज्ञान तो कहीं, अध्यात्म ज्ञान के बारे में तो कहीं चर्चा ही नहीं होती है, कहाँ जाऊँ मैं। यही नहीं कहते हैं कि अगर हजारों सूरज भी अगर आकाश में प्रकाशित हो रहे हैं तब भी उस कछुए को जो सूरज का प्रकाश है यानी ज्ञान का प्रकाश लेस मात्र भी नहीं मिल पाएगा। लेकिन जो दूसरी ओर हैं, जो मेरे भी उपदेशों का श्रवण कर रहे हैं, उनका मनन कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं, उस पर आचरण भी कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, वो निरंतर जैसे कि उन उस कीचड़ से निकल करके, वासनाओं के कीचड़ से निकल कर करके सूरज के प्रकाश का आनंद ले, आनंद ले रहे हैं और अंत में वो इस जन्म और मृत्यु का जो एक अशुभ चक्र है इससे मुक्त हो जाते हैं।